एक तक पूर के सूपर नेच्रल शो नागिन सिक्स में एक के बाद एक धमाकेदार ट्विस्ट सामने आ रही है नागिन सिक्स के बीते एपिसोड में रिशब के हमशकल से परदा हट चुका है वोई प्रथा ने कियारा बनकर गुज्राल हांस में एंट्री भी कर ली है वोई दूसरे तरफ शो में दिखाया जा रहा है कि उलवशी एक जमीन के पीछे पड़ी है जिसके लिए महग भी काफी क्यूरिस है लेकिन आखित क्या है इस जमीन में ऐसा जिसके लिए उलवशी इतनी उतावली हो रही है तो आपको बता दे कि ऐसी खबरे सामनी आई है कि अपकमिंग विकेंड एपिसोड में इस जमीन से जुड़ा ऐसा ट्विस्ट सामनी आएगा जिससे शो की ओंगोईं कहानी एकदम से यूटर्ण लेगी और इसे के साथ कई नए ट्विस्ट भी आएगी अब क्या है वो तीन बड़े ट्विस्ट जिससे कहानी और ज्यादा रोमान्चक होने वाली है ये भी आपको बताते हैं पहला ट्विस्ट मिस्टर सिंग की जमीन नहीं कोई आम छिपा है सर्वुष्रेश्ट नागन से जुड़ा बड़ा राज वल जैसा की शो में दिखाया जा रहा है कि उर्वशी और महक मिस्टर सिंग की जमीन लेने के लिए काफी जद्वजहद में लगी है लेकिन ऐसे कयास लगाया जा रही है कि इसी जमीन के पिस्ट से ऐसा मोड़ाने वाला है जिसे जान प्रथा के होश भी उड़ जाएंगे जी हां कहा जा रहा है कि मिस्टर सिंग की जमीन को पाने के लिए उर्वशी इसलिए इतनी उताबली है क्योंकि इसका कनेक्शन सीधा नाग लोग से चुड़ा है कहा जा रहा है कि इसी जमीन के नीचे प्रथा की नानी जो की सरवश्रिष्ट नागिन रह चुकी है उनका शवदफ है जिसमें आज भी कुछ ऐसी दिव्वे शक्तियां हैं जिसे हासिल कर उर्वशी चिंगिस्तान के साथ मिलकर कुछ बड़ा प्रैन करना चाहती है हालक यह वाकर इस जमीन के पीछे यही राज है या फिर कुछ और ही ट्विस्ट चिपा है या आप इस वीकेंड एपिसोड में देखेंगे लेकिन इतना तो साफ है कि मिस्टर सिंग की जमीन का कनेक्शन प्रथा के पूरवजों से ही जुड़ा है तभी तो उर्वशी इस जम में प्रथा उस कमरे को खुलने की कोशिश करती नजर आएगी हलाकि प्रथा को एन मौके पर महक आकर रोख लेगी लेगिन प्रथा को शक हो जाएगा कि हो ना हो इस बड़े से ताले लगे कमरे के पीछे कुछ तो जरूर है जिसे दुनिया से छिपा कर रखा जा रहा है ऐ उसे जोनने की कोशिश करने वाली है हलाकि अब देखना यह है कि क्या वाकर शक्ति एक शेतान ही है या फिर उसके इस खौफनाक चहरे के पीछे एक नेक इनसान छिपा है जो प्रथा से मिलने के बाद सामने आएगा और तीसरा बड़ा ट्विस्ट प्रथा महक का आमना साम जिहां आने वाले वीकेंड एपिसोड में होगा सबसे बड़ा संग्रा दोनों सर्वश्रेष्ट नागिन मिलकर करेंगी माहा जो पहली बार महक अपने नागिन अफ्तार तो वहीं प्रथा अपने सर्वश्रेष्ट नागिन बन चुकी है लेकिन अब भी वो प्रथा का मु कि कहानी कैसे और नया मोड लेगी और कौन-कौन से और नए ट्विस्ट आते हैं ये देखने वाली बात रहेगी